आपको परमन्त की जो मैगजीन है मिल गई है एक्टूबर वाली और कल वीडियो भी इस पे आपको लोगों को मिल गया है अब एक दो नॉम्बर का एक को नहीं बना पाया थे तो एक दो नॉम्बर का परिक्षा खबरी आज से आपको मिलनी शुरू हो जाएगी और इस पे मु रुगी हुई है वो भी स्टार्ट हो जाएगी आपकी आरों के लिए बहुत सारी क्लासे मैंने प्लान की है तो वो फिर शीडियो लोंगी ठीक है बाकी आठ बजे रात वाली क्लास आज से कांटिन्यू रहेगी मानो तसकरी बहुत ही बड़ा मुद्दा तो हाली में संगाई सेयोक संग्ठर ने नई दिल्ली में आयोजित अपनी 19-वी बैठक अभियोजक जनरल की जो बैठक थी उसमें मानो तसकरी विशेश रूप से महिलाओं और बच्चेों की तसकरी के बढ़ते खदरे को रोकने और उसका मुकाबला करने के लिए सहयोक को मजबूत करने के लिए एक पर्टो काल को अपनाया। बच्चों को गिड्नेप करके उनको उनका अंग भंग करके भिखारी भी बना देते हैं और उनसे पैसे वसूलवाते हैं ये भी एक बड़ा आपने स्लम डाग मिलेनियर में ये चीज देखी होगी कैसे आखों में बेचारे के बच्चे के सुरुमा डाल देता हो ये सब चीज अनैतिक व्यापारत नियाव 1956 इस मुद्देश निपटने के लिए प्रमुक कानून है जो प्रासंगिक कानून है वो कौन-कौन से है भारत में ये देख लिए इसी तरह मुखी परिक्षा में लिख देंगे विभिन कानूनों को तो आपको काफी नंबर वहां पे मिल सकते ह पन इस मुद्देश निपटने के लिए प्रमुक कानून है भारती समिधान के अनोचे 2324 इस शोशल के खिलाब अधिकार देते हैं बलात्स्रम को रोकते हैं आई पीसी में 25 धाराय हैं जैसे 346A, 376B, 373, 374 ये सभी अनेतिक ब्यापार को दुर्व्यवार को रोकते हैं किशोर न्याय अधनियम और सूचना प्रद्यों की अधनियम तथा बाल श्रम रोकताम अधनियम बदुवा श्रम अनुमूलन अधनियम ये सभी महत्पुन कानून है जो भारत में प्रासंगिक ह भारत में आज भी इनको लागू किया जाता है जो मानो तसकरी के सभी रूपों को कहीं कहीं रोकते हैं जुलाई 2021 में महिला और बाल विकास मंत्रले ने मानो तसकरी विरोधी विधेक व्यक्तियों की तसकरी रोकताम देखभाल और पुनरवास विधेक 2021 का मौसोदा जरी कि मत्तब इसकी रोकताम की जाए कानून के माध्यम से जिनको छुडाया जा रहा है जिन बच्चेों को या जिन पुरुश या महिलाओं को इस इस्तिति से उनकी देखभाल की व्योस्ता हो ठीक है उनका स्वास तो जहाँ चादी करवाया जाए उसके बाद उनके पुनरवास क प्रयास किया जाए तो ये तीनों ही चीजों एक साथ करने के लिए कानून ये विधे का मसोदा जारी किया गया 2021 का भारत ने अंतर राष्टी संगठित अपराध पेलेरमो कन्वेंशन जिसको कहते हैं पर सयुत राज सम्मिलन की पुष्टी की है जिसमें अन्य लोगों के बीच विशेश रूप से महिलाओं और बच्चों की तसकरी को रोकने और दंडित करने के लिए प्रोटोकॉल है भारत ने वहिशा वेटती के लिए महिलाओं और बच्चों की तसकरी को रोकने और उनका मुकाबला करने के लिए सार्ग करनेशन की भी पुष्टी की है मानो तसक देखे इस सब कर्योंशन आप कहीं नोट कर लीजे बहुत महत्रपूर है हम डेली के परिक्षा खबरी के जो करेंट फेस के ये हमारे पीडियेफ हैं इनको हम डेली जे हो इस्टडी टेलिग्राम गूप पे शेयर करते जाएंगे आप लोग मुख परिक्षा देने वाले तो मानो तसकरी के अपराज से निपटने के लिए राज सरकारों द्वारा विभिन निडियों को संप्रिशित करने और अनुवर्ती कारवाई के लिए ग्रिम अंत्राले में वर्ष 2006 में एंटी ट्रेफिकिंग नोडल सेवा सेल की अस्थापना की गई थी कब 2006 में नियाइक संगोष्टी निचली अदालत के नियाइक अधिकारियों को प्रसिक्षित और समिधर्शिल बनने के लिए मानो तसकरी पर नियाइक संगोष्टी उच्च नैले अस्तर पर आयोजित की जाती ध्यान रखियागा ग्रिय मंत्राले ने प्रसिक्ष्ण और शम्ता निर्माड के माध्यम से व्यक्तियों की तसकरी के विरुद भारत में कानून प्रवर्तन प्रत्रिया को मजबूत करने की एक व्यापक योजना के ताहत देश के 270 जिलों में मानो तसकरी विरुदी इकाईयों के स्थापना के लिए फंड जारे किया है उजला योजना वर्स 2007 में बच्चों और महिलाओं की तसकरी को समात करने के लिए शुरू की गई थी ये उजला योजना दूसरी हधियान रखियेगा वो गैस वाली नहीं है इस योजना का विदेश यौन सोचन के लिए तसकरी को रोकना बचाओ पुनरवास और उन्हें सोधेश भेजना है स्वाधार ग्री योजना इसी तरह की योजना है सख्य योजना महिलू स्वाधार ग्री योजना है ये जो बुरी परिस्तिती में रह रही महिलाएं हैं गंभीर परिस्तिती में तो उनको उनकी सहायता करने के लिए हैं सकी महिला हेल्प लाइन का सारभाव में की करने इसी तरह आप देख सकते हैं रेलवे ने सहेली नाम कायकरम आरपी अफ जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स से चलाया है महिलाओं की साहता के लिए ताकि ट्रेन में कोई उनके साथ उत्पीड़न नहों जैसे बीविन पहले हिंसा से प्रभावित महिलाओं की चिंताओं गदूर करने के लिए सहायक संस्थागर धाचे और तंत्र प्रदान करती है ठीक है आए व्यक्तिकर डेटा से छूट की मांग की है तो ये कानून जो है उसे छूट की मांग की है निजी डेटा सरक्षन विधेक है क्या क्यों इस से छूट की मांग की है तो इस विधेक की उत्पत्ती का स्रोत नियायमूर्थी बियन किष्णा की अध्यक्ता में गठी ते एक विशेशक की समित की रि दोरान सरकारत्वाराई समितिका गठन किया गया था बीयल किश्या की ये विध्यक सरकार को विदेशों से कुछ प्रकार के व्यक्तिकाट डेटा के हस्तांतर को अधिकित करने की शक्ति देता है और सरकारी एजेंसियों को नागरिकों के व्यक्तिकाट डेटा एकत करने के अन कुछ प्रकार की व्यक्तिकत डेटा जैसे वित्ती स्वास्त वियुक्त यौन अभि मिन्यास बायों मेट्रिक अनुवांशिक च्रांजिंडर इस्थी जाती धार्मिक विस्वास और अन्ये शेडी इसमें शामिल हैं महत्तपूर्ण व्यक्तिकर्डडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड जिसका डेटा संग्रहित और संसाधित किया जा सकता है किया जा रहा है सोसल मीडिया कंपनिया क्या है जिन सोसल मीडिया कंपनियों को डेटा की मात्रा और समेदर शीलता के साथ साथ उनके कारोबार जैसे कारकों के आधार पर महत्मूर डेटा न्यासी माना जाता है उन्हें स्वयम का उपयोग करता सत्यापन तंत्र विक्सित करना होगा जैसे फेस्बूक हो गया वाटसाप हो गया तो आपने जो भी अपना लॉग इन करते वक्त जब फेस्बूक आप एकाउंट बनाएंगे तो अपना नाम वगरा जो भी उसमें डाटा देते हो कहने मतलब कि आपक कुछ व्यक्तिकर डेटा है उनका केटेग्री डिसाइड कर दी गई है कि वो व्यक्तिकर डेटा मागने के बाद ही वो आपको इंट्री दे आपका एकाउंट ओके करें एक स्वतन्त नियामक डेटा प्रोटेक्शन एजेंसी द्वारा आकिलन और आडिट की देखरे की recognize हाथ्लें को डेटा पॉर्टिविल्टी का अधिकार एकर अपने स्वयंकर की देटा तक पहुँचने और स्थानानुत रित करने की अधिकार भी प्रधान किये गई है भुलाय जाने का दिकार तो इस अधिकार के तहट किसी व्यक्तिक डेटा संग्रछ और उसके प्रकाश तो उसको हटवा सकते हैं ये अनुमती है आपको अपवाद एम छूट तो नीजी डेटा सरक्ष्ण विदेहक 2019 में एक विवादास्पत धारा पैते सामिल है जिसके अतहद भारत की संप्रभुता और अखंडता साजनिक व्योस्था विदेशी राज्यों के साथ मैत्यपूर् और इसी पर सबस्यादा विवाद भी था विदेख संबंदित अन्यचिंता है क्या है तो ये विदेख दो धारी तलवाल की तरह है एक और ये विदेख भारतियों को डाड़ डेटा स्वामित का अधिकार देकर उनके निजी डेटा की रक्षा करता है वही दूसी और विद अधिकार को भी संसाधित किया जा सकता है यही प्रमुक्षिंता का विश्या है कि लोगों की फिर निस्ता कहां रह गई जब सरकार ने सारे अधिकार अपने हाथ में ले लिये हैं ठीक उसी तरह एक समय जब अंग्रेजियों के समय कोवर्नर जन्रल भले ही शक्तिया विदा अधिकार को संग्रहित या डेटा को आपके जानकरी ले सकती है संसाधित कर सकती है इलेक्ट्रिक वाहन भोविश्य का परिवहन इस पर प्रश्ण आना ही आना ध्यान रखेगा विश्यु के दस सरवाधिक प्रदूशी शहरों में से नो भारत में स्थे गेटर नोएडा न कि वहानों से होने अपमाला प्रदूश्य है क MUSK प्रदूश्य सभसे महतमार को नहीं बाता है अल्यक्तिक वाहन की बात करें तो एलेक्ट्रिक महान ऑंत्रिक ढपन इंजनिं के बबजाए बेलेक्ट्रिक मोटर से संचालित होते है इन में इधन टैंक बजाए बैटरी लग अधिकाधिक प्रियोग कर रहे हैं महिंद्रा जैसी कार निर्वाता कंपनी की ओला जैसी उभोकता सेवा प्रताता कंपनी के साथ और टाटा मोटर्स की ब्लू स्मार्ट मोबिल्टी के साथ साजेधारी से अधिकाधिक एलेक्ट्रिक वाहर डिलिवरी और राइट हेलिंग देखा भारत सरकार ने कई जगह लखनाव जैसे बड़े-बड़े शहरों में चार्जेंग स्टेशन स्थापित किये जा रहे हैं तो इलेक्ट्रिक वाहन उत्पादन के लिए एक इस्थिवनीति का अभाव है इलेक्ट्रिक वाहन उत्पादन एक पूजी गहन शेत्र है जहा हालाकि अभी भारत सरकार ने कई ऐसे कतम यह प्रहारन स्क्रेपिंग नहीं थी और कई ऐसे उठाधन उठाये हैं एक इलेक्ट्रिक वाहनों को जो यूश करेगा और जो खिश प्थिवनीत्व ऑनू उसे संब्धित मैनिफेक्ट्र करेगा उसके लिए विसाहतहां की बाद भारे सरकार ने की हैं फेम इंडिया वन फेम इंडिया टू इसलिए चलाए गए हैं कि ताकि इलेक्ट्रिक वेहिकल के प्रयोग को बढ़ाया जाए तो ऐसा नहीं सरकार प्यास नहीं कर रहे हैं लेकिन बेसिक लेबल पर यह सबी चिंताय हैं जिसको दूर करने की दूरत हैं तकनीके चुनोती हैं भारत इलेक्ट्रोनिस उत्पादन के वावले में तकनीकी रूप से पिछड़ा हुआ है जैकि बैटरी यह सबसे महत्पूंच चुनोती है कि हमारे हाँ जो एलेक्ट्रिक वेहिकल्स आ रहे हैं वो आप अगर ब्याहरी रूप से किसी एलेक्ट्रिक वाले से बात करो तो खुद ही कहेगा कि बड़ा नुकसान इसमें फाइदा क्या है एक तो उसकी सबस्वड़ी चिंता है कि हर साल बैटरी उसकी बदलनी पढ़ती हो बैटरी आती ही बहुत महगी यहीं एक बहुत बढ़ी बात है अगर पैसे नहीं निकल पाए तो फिर जि इसी मनाब डी सी चार्जे इस्टेशनों ग्रिड इस्थिरता और रेंज एंग्जाइटी यह भय की बैटरी जल्दी खतम हो जाएगी जो मैंने के संबन में परश्टा की कमी है कहीं कहीं है ऐसी बैटरी खराब रहती कि दो घंटे भी सहीं से नहीं चल पाती है ठीक है और तो धीरे चार्ज हो रही है पूरी राट अगर लगाओ तब वो चार्ज होती है तो ये सब समस्याहें हैं तकनीकी समस्याहें ही और जिसका डर रहता है घयरलू उत्पादन के लिए सामगरी को लइग उपलबता में कमी भारत लिथियाम आयन मेट्री के आयात के लिए और परसे प्रक्रामो के अभाव है जिसको प्रॉइड करवाने की आवशक्ता है आगे की रह तो इलेक्रिक वहनों में संधाने needle विकास को बढ़ाना स्वधेशी प्रद्योकियों के लिए इसके लिए कीमतों को कम करने के लिए स्थानी sabrosand विकास में निवेश आउश्चिक है भारत को युनाइटेट किंग्नम जैसे देशों के साथ मिलकर कारे करना चाहिए और एक्ट्रिक मानों के विकास को सुसंगत बनाना चाहिए लोगों को जागरुक करना चाहिए नयव भुकता विवहार कर निर्माड करना चाहिए विवहार बिजली मूल इनधारण और संपूर बिजली उत्पादर परदिश्च में भी प्रिवितल लाजने के आउशकता है भार महत्पूर्ण बात हो सकती कि सवर उर्जा से सज्चालित चार्जिंग इस्टेशन अगर हर सहर में हर शहर में एक दो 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 तीन तीन स्थापित किये जाए तो इस समस्या से समाधान पाए जा सकता है क्लोज लूप मोबिल्टी एको सिस्टम का निर्माड करना तो इलेक्ट्रिक आपूर्थ शिंखला के लिए विल निर्माड़क को सबसेड़ी प्रतान करने से निश्चित रूप से भारत में इलेक्ट्रिक महानों के विकास परदिश्च में सुधार होगा चार्जिंग इंफरस्ट्रक्चर के साथ ही एक सुधिड आपूर्थ शिंखला के स्थापना की भी आउशकता होगी इसके अलामा बैटरी के रिसाइक्लिंग स्टेशनों की बैटरी से धादू को पुनर प्राप्त करने के आउशकता होगी ताकि क्लोज लूप का निर्माड़ हो सके जिनका पुनर उपयोग भी किया जा सके ग्याद हो कि चीन और दक्षिट कोरिया की कमपनिया निथियम आयधारित ईवी बैटरी की सबसे बड़ी आपूर्थ करता है ऐसे में पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संग्ठन उपेक की जगह लेने के लिए एक नई वैशिक व्योस्ता उभर सकती है बहतर चार्जिका वस्तार की बात करें बैटरी निर्वार्ड फैक्ट्रियों के बात करें कार कंपनियों यह वुब्भकत्याओं को रिपोर्ट के उसार देश में हर रोज कितने बच्चे खुदकुशी कर रहे हैं, 31 बच्चे हर रोज खुदकुशी कर रहे हैं, वह राज जिसने उर्जा दक्षता सुचकांग 2020 में प्रतमस्थान प्राप्त किया है, तो करनाटक ने उर्जा दक्षता सुचकांग 2020 में प्रत अधोनम का कारेकाल टेड्डोस अधोनम इनका नाम है घेबरेयस अधोनम का कारेकाल कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है तो पांच वर्ष के लिए इनका कारेकाल बढ़ा दिया गया है ध्यान रखेगा सेlists अरव अमिराट में भारत का राजदूद किसे नियुद किया गया है संजय सुधीर कोस युएई में भारत का राजदूद नियुद किया गया है केंदी सिक्षामंती धरवेणर प्रधान ने 22 भाशाओं में आम बोलचाल वाले वाक्य सीखने में मदद वाले जस एब को लांच किया है क्या नام है संगम एब नाम है हालि में पृत्वी विग्यान मंतले ने जिस शहर में भारत का पहला माणव युक्त महा सागर मिश्त-समुद्रेः लांच किया है तो चन्ण ही है थिखे में समुद्र ध्यान रखेगा नेतियाख की रिपोर्ट की मुताबिक भारत के कितने लोगों का कोई स्वास मिमा नहीं तो 40 करोंड लोगों का स्वास भी मर नहीं है और इसा सरकार ने इलेक्ट्रिक महानों पर मोटर वहन कर वह पंजी करसुल पर कितने प्रतिश्च छूट देने की खुश्चा की है सौ प्रतिश्रत यू यह आप उधारण भी दे सकते हैं कि इस तरह से अगर राज सरकारे करें छूट दे तो इलेक्ट्रिक महानों को बढ़ सरदारी किसे सो पी है राहुल गुपता को टी ट्वेंटी इंडरेश्चनल क्रिकेट में सबसे तेज सो विकट लेने वाला दुनिया के पहले एक राड़ी कौन वन गया है राश्यत खान तिरपन मैचों में सो विकट लिया इन्होंने ती ट्वेंटी में राश्टी एकता सरकार ने सुप्रीम कोट के किस पूर नियाधिश को राश्टी कंपनी विधी अपीली नियाधिकर्ण का चेर्मेन ने उक किया है तो अशोक भूशड को ठीक है वस दोजार सतर तक कार्बन तटरस्ता का लक्ष भारत हाली में भारत ने खुशना की है कि वह अपने पाच उस सरजन को 50% तक कम करना भी शामिल है भारत ने यह घुशना ग्लास्गो में आविजित कांफरेंस आप पार्टी 26 जलवाई शेकर सम्मेलने के दोरान की है साथ ही भारत ने विकसित देशों से जलवाई वितपोश्टर के अपने वादे को पूरा करने का अगरभी किया है आपको पता है ग्लास्गो में इसमें कोप 26 हो रहा है हलाकि भारत ने अभी तक जलवाई प्रणतन पर स्युक्त राष्ट फ्रेमवर कर्वेशन के लिए इन प्रतिवर्द्दाओं के साथ एक अध्यतन राष्टी अस्तरप्र निधायत योगदान प्रस्तुत नहीं किया है इसमें पेड़ो अत्वा जंगलो द्वारा या अत्याधुनिक तक्रीकों के माध्यम से कार्बर डायक्साइट को वात्तावर्ण से हटाना शामिल है तो जितना कार्बर उत्सर्चत हो रहा है उतना ही हम अगर परियावर्ण से वन लगा करके असोशित करवा लें तो क्या ह से आप जोड़ के देख सकते हैं सतर से अधिक देशों ने सदी के मध्या तक नेट जीरो लक्ष प्राप्त करने के लिए प्रतिबत्ता जाहिर की है और इसे पूर अधोगिक अस्तर से वैश्विक तापान को दो डिग्री सेल्सियस के भीतर रखने के पेरिस समझोते के लक जन तीवरताय सकल घरेलूत पाथ की प्रतिकाई उसर्जन को तैटिस प्रश्चत से पैटिस प्रश्चत तक कम करने का वादा किया था दुनिया की अन्य प्रभुक अर्थव्वस्थाओं के तुल्ला में भारत में सबसे कम प्रतिव्यक्ति उसर्जन है दुनिया के भारत जरूर उपर है वर्स 2019 में भारत ने घोशड़ा की कि वह 2030 तक नवी करड़ी उर्जा की अपनी स्थापिक शमता को 450 गीगावाड तक प्रस्थापित करेगा इस घोशड़ा से पहले भारत का साजनिक रूप से घोशित लक्ष वर्स 2022 तक 175 गीगावाड था भारत का व और एनी पेट को से टेसरी आप नाइन फोर फाइव त्री डेवल सेवन 5039 पर संपर करके वाट्सप पर जुड़ सकते हैं आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद